high court group D से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो काफ़ी बार पूछा जाता है। तो ये ग्रुप डी और ग्रुप सी का क्वेश्चंस है। सबसे हल्की धातु, तो सबसे हल्की धातु कौन सी है? तो लिथियम होती है सबसे हल्की धातु। नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। मेरा अगला क्वेश्चन है सबसे भारी धातु है, तो सबसे भारी धातु कौन सी होती है? ओशियम। सबसे हल्की धातु की बात करते हैं लिथियम, और सबसे भारी धातु की बात करते हैं तो ओशियम धातु में। और सबसे कठोर धातु की बात करते हैं तो प्लेटिनम। देखिए कठोर धातु की बात करें तो प्लेटिनम होगा, भारी भारी धातु की बात करें तो ओशियम होगा, हल्की धातु की बात करें तो लिथियम होगा, कठोर धातु की बात करें तो हीरा होगा, उत्तम कोयला की बात करें तो एंथ्रासाइड होगा, जो है जल का शुद्ध रूप पूछे तो वर्षा का जल होगा। चलते हैं अगले और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और जबरदस्त क्वेश्चन है रडार का आविष्कार। रडार का आविष्कार किसने किया है? तो टेलर और एवं यंग ने किया था। यानी रडार का आविष्कार किसने किया था? टेलर एवं यंग ने किया था। गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की थी? तो गुरुत्वाकर्षण की खोज जो है न्यूटन ने की थी। सिरके व अचार में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो एसिटिक एसिड पाया जाता है। नींबू एवं नारंगी में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो उसमें साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। दूध खट्टा होता है लैक्टिक अम्ल के कारण। मतदाताओं के हाथ में लगाए जाने वाली स्याही होती है सिल्वर नाइट्रेट की होती है। चलते हैं अगले और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और जबरदस्त क्वेश्चन है मार्श गैस। बात करते हैं मार्श गैस की, तो मार्श गैस किसे कहते हैं या मार्श गैस कौन सा गैस को कहते हैं? तो मैथेन को कहते हैं। मीथेन जो गैस होता है उसे मार्श गैस कहते हैं। नोबेल गैस कहलाता है हीलियम। विद्युत धारा मापी जाती है ओमीटर में। पारा का प्रमुख अयस्क है सिनेबार। चलते हैं अगले और जबरदस्त क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला और जबरदस्त क्वेश्चन क्या है? पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, तो पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है पश्चिम से पूर्व की ओर। प्याज व लहसुन में गंध आता है, इसका रीजन क्या है? तो पोटेशियम के कारण आता है। एक्स किरणों की खोज किसने की थी? रॉन्टजन ने की थी। स्कूटर का आविष्कार किसने किया था? तो ब्रॉडशा ने किया था। रिवॉल्वर का आविष्कार कोल्ट ने किया था। समुद्र की गहराई मापते हैं फैदोमीटर से। डी एन ए की संरचना मॉडल दिया था वाटसन और क्रिक ने। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रयोगशाला में बनने वाला पहला तत्व यूरिया था। टेलीफोन का आविष्कार ग्राहम बेल ने किया था। भारत द्वारा छोड़ा गया पहला उपग्रह आर्यभट्ट था। पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। चेचक के टीके की खोज जेनर ने की थी। जीव विज्ञान का जन्मदाता अरस्तु को कहा जाता है। डायनामिक का आविष्कार डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल ने की थी।
चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम आदमी नील आर्मस्ट्रांग। अंतरिक्ष में जाने वाला पहला आदमी यूरी गागरिन। सबसे बड़ी हड्डी फीमर जांघ की होती है। सबसे छोटी स्टेपीज कौन की होती है। संसार का सबसे बड़ा पुष्प रेफ्लेसिया होता है। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में होता है। एनीमिया किस विटामिन से ठीक हो जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व से ही ठीक हो जाता है। रतौंधी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन ए की कमी से। विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग बेरी बेरी होता है। टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो आंत प्रभावित होता है। रेबीज के टीके की खोज जो है लुइस पास्चर ने की थी। हैजा व टीबी के जीवाणुओं की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। कब की थी? तो उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में की थी। इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करें। इसका पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और allahabad high court group D से संबंधित सभी वीडियो को प्राप्त करने के लिए इसका एक प्लेलिस्ट बनाया गया है allahabad high court group D paper के नाम से, आप वहां से भी इसको देख सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद मित्रों।